हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे हैदराबाद बनाम मुंबई एंड हमारा जो आईपीएल कैंपेन है थोड़ा सा स्पीड ब्रेकर हिट कर चुका है जब से मैंने वो जीटी वर्सेस एमआई वाला फैंटेसी गेम मिस कर लिया फैमिली फंक्शन के चक्कर में। बट नो प्रॉब्लम, वीकेंड अच्छा, वीक डेज पहले दोनों कुछ खास नहीं, बट होपफुली ये वेडनेसडे रहेगा हमारा। प्रोसेस फॉलो करना मेरा काम, चीज़ों को सही तरीके से करना मेरा काम, बाकी फील्ड पे कौन कैचेस ले रहा है, क्या हो रहा है, वो सब मेरे कंट्रोल के बाहर। So we'll follow the process and we'll hope for the best. So Rajiv Gandhi stadium पे हो गए मुकाबला एंड मेरी विन प्रेडिक्शन यहाँ सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ थोड़ी सी क्यों, वो जैसे हम प्रीव्यू एंड प्लेयर्स आगे डिस्कस करते रहेंगे मे बी आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिलता जाएगा। सिमिलर इन्वेस्टमेंट स्टाइल कुछ भी बदल नहीं रहा हूँ मैं, पैनिक में कुछ भी यहाँ पे चेंज करना नहीं है। तो जो डिस्कशन रही पहले की वैसे ही हम ये गेम भी रखेंगे। सीरीज लीडर बोर्ड में रैंक्स अच्छे बढ़ते जा रहे हैं, तो अगर आप पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं mymaster11 पे जरूर पार्टिसिपेट करिए, एक बड़ा सा गिव अवे है इस मुकाबले के लिए भी। Join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, सब कुछ आपको वहीं पे मिल जाएंगी। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में and same for Twitter. And like comment जरूर करिए, ऐसे ही समय पे आपका सपोर्ट बहुत ही ज्यादा जरूरी। वेदर रिपोर्ट की बात जाए तो clear weather expected for this game, ऐसी कोई खास हिंड्रेंस यहाँ पे हमें नहीं देखने को मिलनी चाहिए। तो Pitch Report की बात की जाए, वर्ल्ड कप में हमने जो पिचेस यहाँ पे देखी थी वो अच्छी फ्लैट बैटिंग ट्रैक्स थी एंड जो आईपीएल में भी हमने यहाँ पे पिचेस देखी है 170 plus batting pitches, 5 out of 7 games last year. All in all अच्छी पिचेस होनी चाहिए, थोड़ी बहुत हेल्प होती है स्पिन के लिए, तो वो Pitch Report पे डिपेंड करेगा कि किस तरीके की पिच है, बट जनरली जो हमने यहाँ पे रिसेंटली देखा है good batting tracks is what we can expect. अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवेंस की तरफ। दोनों टीम्स में कुछ नए नाम याद रखिए, सूर्य कुमार यादव अवेलेबल नहीं होंगे इस मुकाबले के लिए भी, तो होंगे नमन धीर उस स्लॉट में एक इंपॉर्टेंट प्लेयर इनके लिए। एंड साथ साथ में शम्स मुलानी ने भी लास्ट गेम में खेला था, काफी डिसिप्लिन्ड एक स्पिनर है ये। एंड याद रखिए कि लूक वुड आएंगे एज द ट्वेल्थ प्लेयर जैसे लास्ट गेम में आए थे, अनलेस एंड अनटिल तुषारा उस स्लॉट में खेलेंगे एंड वो आएंगे एक ऑफ कोर्स एक बैटर के लिए बाहर। अगर पहले मुंबई बैटिंग करती तो होगी 11 एंड नहीं तो लूक वुड आएंगे if they are bowling first. SRH की बात की जाए तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि वॉशिंगटन सुंदर इस गेम में स्टार्ट करने चाहिए। क्यों? क्योंकि सामने कुछ लेफ्ट हैंडर्स है इन द टॉप ऑर्डर, तो हो सकता है कि उनका काम वहां पे इस्तेमाल हो एंड काम वहां पे उनका बन जाए। बट लेट्स सी कि क्या अप्रोच टीम लेती है। बाकी की टीम में प्रीटी मच सिमिलर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस मुकाबले के लिए।
तो चलते हैं first towards the home team Sunrisers Hyderabad and यहाँ पे हम देख सकते हैं ओपनिंग स्लॉट में मयंक अग्रवाल को लास्ट गेम में अर्ली लेट ऑफ हुआ था इनका एंड ठीक ठाक नॉक खेली थी, अच्छे फ्लो में लगे, बट ऑफ कोर्स वो जो एकदम प्रिस्टीन बैटिंग कहते हैं कि फ्लॉलेस वैसा तो नहीं था, कुछ एजेस थी, कुछ चीजें इनके नसीब में गई एंड सामने होंगे बुमराह एंड कोएट्जी, तो जो टास्क है आसान नहीं होगा। एंड वर्सेस एमआई एवरेज है 27 का, एट हैदराबाद है एवरेज सिर्फ 20 का, तो कुछ कंसर्निंग नंबर्स वहां पे अभी के लिए मैं इन पे होल्ड करूंगा। राहुल त्रिपाठी की बात की जाए तो लास्ट गेम में दो, एक या दो बार, एक बार तो बिल्कुल ड्रॉप हुए थे, आई थिंक दूसरी बार भी ड्रॉप हुए थे एंड फिर एंड में जाके 19 या 20 पे आउट हो गए थे। तो वर्सेस एमआई 25 का एवरेज, एट हैदराबाद 19 का एवरेज, वापस जो नंबर्स है बहुत ज्यादा इनकरेजिंग नहीं है, अनलेस एकदम फ्लैट बैटिंग पिच है, मे बी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं दोनों को, बट क्योंकि सामने बॉलर्स की क्वालिटी इतनी हाई है, इन्हें पिक करना इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होगा। एडन मार्करम, इन्हें फिर भी आप लेके जा सकते हैं, क्लास प्लेयर है, वर्सेस एमआई 26 का एवरेज प्लस में भी बॉल के साथ भी कंट्रीब्यूट कर जाए, specially Sundar is not playing and at Hyderabad 29 की एवरेज एंड एक विकेट पहले ले चुके हैं। तो वापस मैं ऐसा नहीं कह सकता कि the best numbers, but at least थोड़े और इनकरेजिंग एंड थोड़ा और एक्सपीरियंस बैटर है ये, इंटरनेशनली बहुत खेल चुके हैं तो प्रॉपरली एंड कोएट्जी को भी अच्छे से जानते हैं, तो वो चैलेंज में भी थोड़ा बेटर बेटर हैंडल कर पाए। अब चलते हैं towards Heinrich Klaasen, of course top form में वर्सेस एमआई बेस्ट नंबर्स नहीं, बट बहुत पुराने हैं numbers. At Hyderabad 5 matches 254 run 50 की एवरेज, मेरे लिए एक top captaincy vice captaincy candidate इस गेम में। सिर्फ एक ही प्रॉब्लम हो सकती है विद हेनरिक क्लासन, वो ये है क्योंकि जो इर्द गिर्द इनके बैटर्स हैं बहुत कंसर्निंग, इनके नंबर्स बहुत कंसर्निंग, जो सामने वाले बॉलर्स है और भी डेंजरस, तो वो एक कंसर्न पॉइंट रह सकता है इनके लिए। बट अगर मार्करम और ये साथ में सेट हो गए तो फिर मुंबई के बॉलर्स को कोई नहीं बचा पाएगा उस सिचुएशन में। अभिषेक शर्मा वापस वर्सेस एमआई 7 मैचेस सिर्फ 52 रन एंड 12 की एवरेज एंड एट हैदराबाद 5 की average. So not the best numbers and हमें पता है बॉलिंग क्वालिटी सामने, so will be a tough task cut out for him as well. Shahbaz Ahmed 2 matches में एक भी विकेट नहीं लिया versus MI and at Hyderabad एक मैच में एक विकेट। लास्ट गेम में अच्छी फिनिश की थी in the end, but sadly towards the end वो आउट हो गए हैं, ले नहीं, ले नहीं जा पाए टीम, टीम को towards the finishing line. Marco Jansen की बात की जाए तो वापस यहाँ पे ठीक ठाक नंबर्स, एक मैच 2 विकेट्स एंड वापस विद द बॉल उनका फॉर्म थोड़ा सा कंसर्निंग एंड वैसी टाइप की पिच पे एट कोलकाता काफी मार खाई उन्होंने। लेट्स सी इस गेम में कैसा करते हैं। Washington Sundar 10 matches 7 wickets and at Hyderabad 6 matches 3 wickets. Rohit Sharma के सामने एक अच्छी मैचअप जो हम डिस्कस करेंगे आगे एंड मुझे लगता है with the bat and with the ball इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड आई होप कि हैदराबाद इनके साथ स्टार्ट करे इस मुकाबले में। पैट कमिंस बहुत अच्छे numbers versus MI, 9 matches 12 wickets, at Hyderabad सिर्फ 3 मैचेस में 1 विकेट, बट This also include numbers की जब वो दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल चुके हैं, मतलब बहुत पुराने नंबर्स वो है इस स्पेसिफिक डेटा में। Bhuvneshwar Kumar versus MI 18 matches 21 wickets, at Hyderabad 43 matches 42 wickets. तो जो मुझे इंकरेजिंग पार्ट लग रहा है इस टीम के साथ वो इनकी बॉलिंग एंड मिडिल ऑर्डर में अगर एनरिक क्लासन वहां पे सेट इन हो गए तो ये टीम अगर पहले बॉलिंग करती है मुझे लगता है इनके चांसेस काफी ब्राइट हो सकते हैं। T Natarajan versus MI चार मैचेस में सिर्फ एक विकेट, बट एट हैदराबाद अच्छे नंबर सेवन मैचेस में सेवन विकेट्स, तो ठीक ठाक नंबर्स पहले बॉलिंग में, जैसे मैंने लास्ट गेम में भी कहा मेरी टीम में बिल्कुल रहेंगे। मयंक मार्कंडे, हम सब मयंक मार्कंडे को इसलिए जानते हैं कि मुंबई इन्हें ढूंढ के लाया था। एंड वर्सेस एमआई एक मैच में कोई भी विकेट नहीं, बट एट हैदराबाद सिक्स मैचेस में ten wickets, definitely worth considering जब सेकंड बॉलिंग करेंगे एंड स्पेशली अगर आपको लग रहा है कि एक ठीक ठाक स्कोर सामने बन जाएगा। अब चलते हैं मुंबई की टीम की तरफ एंड समझते हैं इनके आंकड़े। रोहित शर्मा ठीक ठाक नंबर्स एट हैदराबाद 36 की average, but concerning point versus SRH 21 matches में सिर्फ 22 की एवरेज। सो लेट्स सी कैसा जाता है उनका matchup in front of Bhuvi and Pat Cummins up front. Ishan Kishan versus SRH 342 runs 31 की एवरेज, बट एट हैदराबाद सिर्फ 21 का एवरेज। तो ऐसा आप देखोगे कुछ डेटा अप एंड डाउन होगा कुछ प्लेयर्स के लिए, हमें वो गट फील कॉल लेना पड़ेगा क्योंकि हर डेटा पॉइंट टोटली परफेक्ट नहीं होने वाला एंड आपको ऑन द डे कॉल लेना पड़ेगा। नमन धीर इंप्रेसिव लगे in the last game, but of course काफी अर्ली है इनकी करियर में एंड क्योंकि काफी एग्रेसिवली खेल रहे थे थोड़ा सा वहां पे अपॉर्चुनिटी वैल्यू हमारे लिए कम हो जाता है, हेंस अभी के लिए टीम में नहीं है। डेविड ब्रूस, इनके साथ भी फॉर्म एक बहुत बड़ा कंसर्न रहा है, हेंस अभी के लिए तो नहीं पिक करूंगा, बट अगेन बहुत अच्छी बैटिंग पिच होगी तो आप डेफिनेटली इन्हें भी कंसिडर कर सकते हो। तिलक वर्मा होम बॉय हैं एंड चाहेंगे यहाँ पे अच्छा करना, फॉर्म थोड़ा इनका अप एंड डाउन रहा है इंटरनेशनल क्वालिटी प्लेयर्स के सामने, बट उसके अलावा नंबर्स अच्छे हैं, पिच नहीं सूट करनी चाहिए। हैदराबाद में एक मैच में 37 रन पहले मार चुके हैं, so definitely worth considering Tilak Varma. And Hardik Pandya की बात की जाए तो काफी खराब नंबर्स वर्सेस SRH 16 का एवरेज एंड एट हैदराबाद सिर्फ 11 का एवरेज। अब इन्हें पिक क्यों किया कर, किया जाना चाहिए, क्योंकि ये साहब अब आ रहे हैं, पहला ओवर भी डाल रहे हैं, दो से तीन ओवर डाले हैं इन्होंने, बैटिंग भी करेंगे इंपॉर्टेंट पोजीशन में, तो ऑफकोर्स आप इनको टीम से ड्रॉप करना तो आपके लिए मुश्किल होगा। एंड हो सकता है कि स्टार्टिंग में मयंक अग्रवाल, राहुल त्रिपाठी को इन्हें विकेट फेंक जाए, जो उनका फॉर्म कुछ खास नहीं है। Tim David lower order batter, two matches 62 run versus Hyderabad and strike rate मैंने सिर्फ इनके लिए डाला क्योंकि इनका स्ट्राइक रेट है दो सौ दो सौ तेरह का in front of this team, तो काफी अच्छे नंबर्स एट हैदराबाद, एक मैच में सिर्फ 16 रन, बट पहले बैटिंग करते हैं तो डेफिनेटली इन्हें कंसिडर करूंगा क्योंकि सामने अगर नटराजन वहां पे नहीं बैठे तो बाकी सब की डेथ बॉलिंग आपको पता ही है, आपने देखा लास्ट गेम में रसल ने वहां पे क्या किया। Shams Mulani line and length spinner है, वहीं पे फोकस करते हैं। एडन मार्करम जैसे बैटिंग पे आएंगे वैसे ही इनकी बॉलिंग वहाँ पे आ जाएगी, क्योंकि एडन मार्करम इस टाइप के बॉलिंग टाइप के सामने स्ट्रगल करते हैं। So do watch out for that and maybe वहाँ पे आपको एक डिसमिसल भी देखने को मिल जाए, may be caught at cover या बोल्ड एलबीडब्ल्यू, let's see क्या होता है in that matchup. Piyush Chawla 17 matches 12 wickets and at Hyderabad 14 matches 14 wickets. Definitely worth considering, specially when he is defending, क्योंकि वहां पे विकेट टेकिंग अपॉर्चुनिटीज बहुत बढ़ जाएगी। इनका भी एक बहुत इंटरेस्टिंग मैचअप डिस्कस करेंगे हम आगे। जेराल्ड कोएट्जिया मैंने विकेट मशीन कहता हूँ एंड लास्ट गेम में डिसअपॉइंट नहीं किया, 2 विकेट्स लेके गए एंड काफी अच्छी बॉलिंग की उन्होंने एंड डेफिनेटली मेरे टीम में जगह इन्हें इस गेम में भी मिलेगी। एंड, uh, इस स्लाइड को डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके टीम में रहेंगे। 13 मैच में 16 विकेट्स एंड एट हैदराबाद 7 मैच में 8 wickets. So very good numbers here and definitely will be in your team, will be in my team and will be in everyone else's team. अब चलते हैं आज के मैचअप्स की तरफ एंड उसके पहले अगर आप लीग्स ज्वाइन कर रहे हैं, इंश्योर आप MyMaster11 पे लीग्स ज्वाइन करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहे हैं कुछ top prizes and low commission contest है। So nothing for you to lose, ensure you join your leagues there. And Exchange22 पे भी लीडर बोर्ड चल रहा है, so don't miss out on the chance. Apps के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब देखते हैं आज के मैचअप्स। रोहित शर्मा आउट हुए वॉशिंगटन सुंदर को 3 बार एंड ये हमने देखा है कि जो पावर प्ले में ऑफ स्पिनर्स है, अश्विन के सामने भी इनके नंबर्स ऐसे ही कुछ interesting. So definitely a matchup to watch out for. Mayank Agarwal Bumrah के सामने 3 बार आउट हुए हैं, स्ट्राइक रेट भी काफी खराब। राहुल त्रिपाठी आउट हुए हैं पीयूष चावला को 2 बार। सेकंड इनिंग्स में बिल्कुल याद रखिएगा इस मैचअप को, फर्स्ट इनिंग्स में भी क्या पता एक्टिवेट हो जाए। ईशान किशन आउट हुए पैट कमिंस को 4 बार। पैट कमिंस लास्ट गेम में आए थे, फोर्थ या फिफ्थ ओवर डालने, मे बी इस गेम में थोड़ा सा जल्दी आ जाए to make use of this matchup. तो ये कुछ इंटरेस्टिंग नंबर्स जो आपको इस गेम में ध्यान रखने हैं। अब चलते हैं हमारी आज की फैंटेसी टीम। तो फैंटेसी टीम के पहले अगर आपने ये वाला Free Giveaway नहीं ज्वाइन किया तो कुछ नहीं ज्वाइन किया, क्योंकि ये गिव अवे कभी भी नहीं भरता। तो इजी चांस है आपके लिए, अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए। एंड ये 5 मेंबर 1 विनर लीग्स जो मेरे फेवरेट है, मैं खेलना काफ़ी पसंद करता हूँ, बिल्कुल ये ज्वाइन करने लायक। एंड मैंने अब वापस अपने फेवरेट्स में इस कॉन्टेस्ट को ऐड कर दिया, 5 मेंबर्स 1 विनर। एंड जितना हम रिस्क लेते हैं बनता है, क्योंकि अब रिस्क लेवल थोड़ा ऊपर जाने वाला है। सब जान चुके हैं कि कौन है अच्छे कौन है खराब प्लेयर्स, तो अब कुछ अलग करने का समय है, तो वही करने की कोशिश करेंगे इस टीम के साथ। ऑयनरिक क्लासेन होंगे मेरे लॉक कीपर। पहले मैं पिक करूंगा उन प्लेयर्स को जो मेरी टीम में डेफिनेटली रहेंगे एंड फिर चलेंगे बाकी की पिक्स की तरफ। Jasprit Bumrah, Pat Cummins because of his good numbers, Gerald Coetzee, ये तीनों डेफिनेटली होंगे मेरी टीम में। And in the allrounders Aiden Markram, Hardik Pandya, Marco Jansen, अगर तीनों खेलते हैं, तीनों मेरे टीम में, whether they are batting first batting second जो भी हो, मेरी टीम में इनके स्लॉट्स होंगे लॉक्ड। बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो तिलक वर्मा एक काफी इंटरेस्टिंग पिक लग रहे हैं मुझे।
क्योंकि होम ग्राउंड भी है, प्लस इनके नंबर्स भी ठीक ठाक, एवरेज कुछ खास नहीं है बट आई थिंक मेरे हिसाब से अच्छे नंबर्स हैं एंड डेफिनेटली वर्थ कंसिडरिंग। तो ये जो पिक्स हैं आई थिंक मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस गेम में। अब समझते हैं आप बाकी स्लॉट्स कैसे भर सकते हो एंड किस बेसिस पे। जनरली जो पिच है चेजिंग के लिए बेटर हो जाती है, तो जो भी बैटर्स यहाँ पे चेस करते हैं, स्पेशली अगर मुंबई चेस करती है, आपके लिए थोड़ा और आसान हो जाता है। So Rohit Sharma will be that one pick and Kishan, क्योंकि हमें पता है कि कीपिंग वैल्यू भी उनसे मिलेगी। लास्ट कुछ गेम से आप जाके कीपर्स के पॉइंट्स देखो, चाहे वो धोनी हो, चाहे वो साहा हो, चाहे वो अनुज रावत हो, सबने तीन तीन चार चार कैचेस लिए। जितेश शर्मा, शर्मा ने भी आई थिंक पहले गेम में तीन कैचेस लिए थे, तो बहुत सारे कीपिंग अपॉर्चुनिटीज भी यहाँ पे। इनसे रिस्क लेके मतलब नहीं, क्योंकि इसने, इन्होंने बीस रन मारे एंड दो कैच ले लिए, तो ड्रीम टीम में इनकी पोजीशन वहीं पे लॉक हो जाती है। तो ये होंगे एक और लॉक पिक मेरे लिए एंड अभी के लिए ऐसे लग रही है मेरी टीम। अब जो लास्ट स्लॉट है वो आप कैसे भरेंगे एंड किस बेसिस पे, मुझे लग रहा है कि भुवनेश्वर कुमार, ये मेरा गट फील है, भुवनेश्वर कुमार में भी अच्छा काम कर पाए। अगर सेकंड बॉलिंग करें, Natarajan if is bowling first, थोड़े ज्यादा सेफ है Natarajan based on the fact कि डेथ में बिल्कुल डालेंगे ही वो। उसके अलावा पिक्स वर्थ कंसिडरिंग डिस्कस करेंगे, उसके पहले बात करेंगे हम कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की। तो कैप्टन की बात की जाए तो हार्दिक पांड्या बेस्ड ऑन जितना वो अपने आप को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, एक सेफ चॉइस बन जाते हैं। एक और जो बहुत अच्छी चॉइस है ऑनरिक क्लासेन, अभी के लिए इन्हें मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, बट कैप्टनसी चॉइस भी वर्थ कंसिडरिंग है। For I am making Hardik that captain, क्योंकि सामने जो ओपनर्स है वो भी कुछ खास फॉर्म में नहीं है, तो मे बी एक आध वहाँ पे इजी विकेट उन्हें मिल जाए, बीस रन मार दिए, तो वही वो लॉजिक है कि आपका काम ओवरऑल हो जाता है। तो अभी के लिए ये है मेरी टीम। अब आप क्या अलग कर सकते हो ये हम डिस्कस करेंगे। तो बात की जाए क्या आप अलग कर सकते हैं यहाँ पे, एक तो किशान पे जो आप रिस्क ले सकते हैं क्योंकि उनके मैचअप्स थोड़े खराब, same for Rohit Sharma, and आप तिलक के बदले यहाँ पे मयंक या आप राहुल त्रिपाठी को भी रोटेट कर सकते हो। डेविड ब्रूस वर्थ कंसिडरिंग क्योंकि बैटिंग कंडीशंस अच्छी है। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो वॉशिंगटन सुंदर अगर खेलते हैं तो मेरी नज़रों में बिल्कुल रहेंगे ये। एंड उसके अलावा कैप्टन वाइस कैप्टन में यहाँ पे आप रोटेशन कर सकते हैं with Gerald Coetzee and Jasprit Bumrah, चाहे पहले बॉलिंग करें या सेकंड, ऐसे टाइप के बॉलर्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हैं, तो विकेट टेकिंग अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी बनेंगी इनके लिए। उसके अलावा आप ले सकते हैं Piyush Chawla when is bowling second, Bhuvneshwar Kumar probably in both scenarios and Mayank Markande when is bowling second. तो ये अभी के लिए मेरे जो डिफरेंशियल ऑप्शंस। आप देखते हैं कि जीएल ऑप्शंस बाकी आप कौन से high select drop risk bombs यहाँ पे ले सकते हैं, कौन से पिक्स आप कर सकते हैं। तो Bhuvneshwar Kumar low select based on data and matchups, Piyush Chawla bowling second.
And high select drop press bomb Mayank Agarwal. Grand league captaincy vice captaincy choices Markram and Coetzee. Bowling first होंगे नटराजन एंड दोनों सिनेरियोज में हार्दिक, क्लासन एंड बुमराह। तो ये हुई मेरी आज की team and picks. I hope आप सबको ये प्रीव्यू पसंद आया हो एंड बिल्कुल अपना सपोर्ट यहाँ पे बनाए रखिए। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support. Please stay tuned, share, subscribe and see you all very soon.